36 गड़ के परोसी राज्य मद्यप्रदेश के एक्जिट पोल को देखकर ये अंदाजा लगा जा रहा है कि वहां तस्वीर लगभग साफ हो चुकी है क्योंकि मद्यप्रदेश के ज्यादा तर एक्जिट पोल में बीजेपी बहुमत का अंकड़ा पाती दिखाई दिखाई द कि उम्मीद जिताई जबकि तीन एक्जिट पोल ने कॉंग्रेस और बीजेपी में 19-20 का फर्क बताया मतलब इन एक्जिट पोल में ये संकेत मिले कि मद्यप्रदेश में जारी इस मैच का फैसला आखरी ओवर तक जा सकता है हलाकि जिन एक्जिट पोल में बीजेपी को मिलने का अनुमान जताया गया और कॉंग्रेस के खाते में सिर्फ 80 सीटें आती दिखी कुछ ऐसा है इशारा टुडेज चानक्य के एक्जिट पोल में भी मिला इस एक्जिट पोल में बीजेपी डेड़ सो सीटों पर बढ़त बनाती दिखी वहीं कॉंग्रेस को सिर्फ 74 सी सरकार में वापसी करती दिखाई थी भारती जनता पार्टी फिर सांदार बहुमत प्राप्त करने जा रही है 230 सीटों वाली मद्दप्रदेश विधान सभा में सरकार बनाने के लिए 116 सीटों की जरूरत होती है और इन एक्जिट पोल में बीजेपी को आसानी से बहुमत हासिल होने के संकेत मिलते नज़र आए और मान जा रहा है कि बीजेपी की इस बढ़न के पीचे सबसे बड़ा कारण उसकी चुनावी रणनीती रही जानकारों का मानना है कि BJP ने चुनाफ से ठीक पहले जो कई बड़े फैसले किये और एक्जेट पोल के आंकरों ने ये संकेत दिये कि उन्हीं फैसलों ने BJP के लिए सत्ता में वापसी का रास्ता खुल क्योंकि एक्जेट पोल में BJP शांदार वापसी करती दिखाई थी हाला कि मद्ध्रदेश में BJP को एंटी इंकंबनसी की वज़े से नुकसान होने की आशंका जताई जा रही थी क्योंकि वहाँ पिछले 18 साल से शिवराज सिंग चोहान सरकार का चेहरा है लेकिन जानकारों का मानना है कि BJP आलकमान ने इस आशंका को पहले ही भांपलिया था और माना जा रहा है कि इसी वज़े से BJP ने 2023 के चुनाव में CM के चेहरे पर सस्पंच बना रखा इसके लावा BJP ने चुनाव में तीन केंद्रिय मंत्रियों को भी उतारा साथी साथ सांसदों को भी विधान सवा चुनाव के टिकेट दिये और एग्जेट पोल में तगड़ी बढ़त बनाने के बावजूद BJP के नेता मुख्यमंत्री के सवाल पर चुप्पी सादे दिखे जानकारों का मानना है कि BJP को इस कदम का फायदा भी हुआ इसके साथ ही केंद्रिय मंत्रियों और सांसदों को चुनावी मैदान में उतारने से BJP को थिर एक बार जनता का भरोसा जीतने में मदद मिली जिसका असर ये रहा कि ज्यादतर एग्जेट पोल में BJP बहुमत का आंकड़ा पार करती दिखिए लेकिन ज्यादतर एग्जेट पोल में BJP को मिली इस बढ़त की बड़ी वज़े शिवराज सिंग चौहान की योजनाओं को भी माना जा रहा है जानकारों का मानना है कि शिवराज सिंग चौहान ने अपने 18 साल के शासन में जो योजनाएं चलाई उन्होंने एंटी इंकंबिंसी के खतरे के बावजूद BJP को बढ़त दिला है और इसमें सबसे बड़ी कामियाबी शिवराज सरकार की लाडली बहना योजना को माना जा रहा है इस योजना का एलान मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने चुनाव से कुछ महीने पहले ही किया था इस योजना के तहट मद्यप्रदेश की महिलाओं को हर महीने साड़े बारा सा रुपए देने का एलान किया गया वहीं पहले से चल रही लाडली लक्षमी योजना ने भी मद्यप्रदेश में बीजेपी की दावेदारी को मजबूत किया क्योंकि चुनाव आयोग के मताबिक मद्यप्रदेश में 29 सीटें ऐसी हैं जहां महीला वोटनों की तादाद ज्यादा है और माना जा रहा है कि इसी का फायदा बीजेपी को 2023 के एक्जिट पोल में मिलता दिखाई दिया अलाकि बीजेपी की इस बढ़त की एक वजए कॉंग्रेस से बीजेपी में आये जोतरादित सिंध्या को भी माना जा रहा है क्योंकि 2018 के चुनाव में गौलियर चंबल इलाके में बीजेपी को जबरदस्त नुकसान उठाना पड़ा था ये वो इलाका है जहां जोतरादित सिंध्या की अच्छी पकड़ मानी जाती है और पांच साल बाद यानि 2023 के चुनाव में वो इसी इलाके में बीजेपी का जंडा लिये नज़र आए बीजेपी को उमीद थी कि सिंध्या और नरेंदर सिंग्टोमर मिलकर गौलियर चंबल अंचल में बीजेपी को बढ़त दिलवा सकते हैं और ज्यादा तर एगजेट पोल में बीजेपी की ये उमीद पूरी होती नज़र आई लेकिन ज्यादा तर एगजेट पोलों में पिछड़ने वाली कांग्रेस ने ये उमीद जिताई कि 3 दिसंबर को नतीजा उसके पक्ष में आएगा 2018 में जीत कर मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठने वाले कमलनात ने तो ये ऐलान भी कर दिया कि वो 2018 के नतीजों को दोहराने वाले हैं मतलब कमलनात के मताबिक वो फिर एक बार मद्द प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनाने वाले हैं मतलब के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनात ने एक वीडियो जारी कर कॉंग्रेस के कारिकरताओं को ये भरोसा दिया कि 3 दिसंबर को मतलब को मतलब को ये बहरोसा उन एकजिट पोल की वज़े से मिला जिनोंने मद्द प्रदेश में कांग्रेस की जीत की भविश्यवानी की क्योंकि साथ बड़े एकजिट पोल में 3 ऐसे भी हैं जो कांग्रेस को बीजेपी से ज्यादा ताकतवर बता रहे हैं और इनमें ETG के एकजिट पोल में कांग्रेस को 109 से 125 सीटें तक हासिल होने की उम्मी जिताए गई मतलब वो अकेले ही बहुमत का आकड़ा पार करती नजर आई इसके लावा जन की बात के एकजिट पोल में भी कांग्रेस को 102 से 125 सीटें मिलती दिखी और पोल स्ट्रेट के एकजिट पोल में भी कांग्रेस 121 सीटों पर कबजा करती दिखाई दी मतलब अगर ये एकजिट पोल सही साबित हुए तो कांग्रेस दोबारा मद्रदेश में सत्ता हासिल कर सकती और इस बार उसे पिशली बार की तरह निर्दलिये विधायकों और मायावती की पार्टी बीएसपी का साथ भी नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि इन एकजिट पोल में वो बहुमत के जादूई आंकडे 116 को पार करती दिखाई दे रही